राजस्थान में कांग्रेस सरकार की कमान इस बार सीएम अशोक गहलोत के हाथों में है और इस बार का चुनाव गहलोत के राजनीतिक करियर के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। 25 सितंबर की घटना के बाद कांग्रेस हाईकमान और गहलोत के बीच जो नए रिश्तों की शुरुआत हुई है, वो इन चुनावों के परिणामों से नया रूप ले सकते हैं। गहलोत का पायलट को कांग्रेस के कुनबे से पूरी तरह बाहर करने की सभी कोशिशों को हाईकमान ने पूरा भले ही नहीं होने दिया हो, लेकिन आखिरकार अब तक बनी सभी कमेटियों से सचिन पायलट को बाहर रखकर गहलोत ने यह दिखा दिया है कि वो राजस्थान में इस बार के चुनाव को किसी दूसरे के हाथों में नहीं जाने देंगे। इसलिए इस बार के विधानसभा चुनाव सिर्फ कांग्रेस के लिए ही नहीं बल्कि अशोक गहलोत के खुद के लिए उनके जीवन का सबसे महत्वपूर्ण चुनाव है। राजस्थान में साल उन्नीस सौ अंठानवे से 2018 तक के विधानसभा चुनावों में कांग्रेस ने तीन बार उन्नीस सौ अंठानवे, दो हज़ार आठ और 2018 में जीतकर सरकार बनाई है, लेकिन इन चुनावों में कांग्रेस का नेतृत्व गहलोत के हाथों में नहीं था। इस बार इस चुनाव की कमान लगभग गहलोत को सौंप दी गई है। इस बार अगर कांग्रेस राजस्थान में हार जाती है तो ये बात तय हो जाएगी कि राजस्थान में कांग्रेस जीतती है लेकिन गहलोत हार जाते हैं। 2003 में मुख्यमंत्री रहते गहलोत के पांच साल के कार्यकाल के बाद हुए विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को बुरी तरह हार मिली। कांग्रेस 200 में से केवल छप्पन सीट ही ला पाई। उसे उन्नीस सौ अंठानवे में मिली एक सौ तिरपन सीटों में से संतानवे सीटों का नुकसान हुआ। 2013 में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के पांच साल के कार्यकाल के बाद हुए विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को बेहद शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा। कांग्रेस 200 में से मात्र 21 सीटों पर ही सिमट कर रह गई। 2018 में तीसरी बार सीएम बने, लेकिन ये चुनाव सचिन पायलट के नेतृत्व में लड़ा गया।